हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी सामने निकल कर आ रही है। जो भी देवी अहिल्या यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं और आपने फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर थर्ड ईयर में एडमिशन लिया है, तो दोस्तों अगर आपने अभी तक एग्जाम फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाया है तो आपके लिए एक और बड़ी खुशखबरी सामने आ चुकी है देवी अहिल्या यूनिवर्सिटी से। आपके एग्जाम फॉर्म जो परीक्षा फॉर्म भरने की जो अंतिम तारीख रखी गई थी, लास्ट डेट रखी गई थी, अब उसको आगे बढ़ा दिया गया है। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है। कब, अब कब से कब तक आप फॉर्म को भर सकते हैं और कितनी फीस रहने वाली, मैं आपको कंप्लीट इस वीडियो के माध्यम से समझाने वाला हूँ। साथ ही एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अब इसके बाद लास्ट डेट को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा, ये हमारी लास्ट डेट रहने वाली है, यानी कि आवेदन करने का हमारे पास में अंतिम मौका है। ओके, तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ऐसी जानकारी पाने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर DAVV university से संबंधित हर एक अपडेट आपको सबसे पहले मिलती है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, देवी अहिल्या यूनिवर्सिटी के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इस नोटिफिकेशन में क्लियर लिखा गया है कि B A, B S C, B S C, B Com, B Com home science यानी कि Bcom ऑनर्स नियमित भूतपूर्व स्वाध्यायी यानी कि रेगुलर प्राइवेट के स्टूडेंट सभी स्टूडेंट्स के लिए रहने वाला है, जिनकी जो परीक्षाएँ अप्रैल 2020 में होना प्रस्तावित हैं। और दोस्तों एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर और थर्ड ईयर में से दोस्तों first year, second year, third year में से दोस्तों सेकंड ईयर और थर्ड ईयर का टाइम टेबल जो कि अपलोड कर दिया गया है वेबसाइट पर। मैंने यूट्यूब पर वीडियो अपलोड कर दिया है कि किस तरह से हमको जो टाइम टेबल है डाउनलोड करना है, तो आप टाइम टेबल कर दे जो कि डाउनलोड करने का पूरा प्रोसेस देख सकते हैं। मैंने यूट्यूब पर वीडियो अपलोड कर दिया। ओके, तो अब मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि हमारे जो एग्जाम फॉर्म में कब से कब तक भर पाएंगे। तो आप जो अपना परीक्षा फॉर्म भर पाएंगे जो कि दोस्तों लास्ट डेट रहने वाली है दस मार्च, कब तक भर पाएंगे? दस मार्च तक आप अपना परीक्षा फॉर्म भर पाएंगे। और इसके बाद में अगर आप दस मार्च तक नहीं भर पाते हैं तो सौ रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देकर बारह मार्च तक भर सकते हैं। और दोस्तों इसके बाद बारह मार्च तक नहीं भर पाते हैं तो फिर सात सौ पचास रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देकर पंद्रह मार्च तक आप अपना परीक्षा फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप पंद्रह मार्च तक भी परीक्षा फॉर्म नहीं भर पाते हैं तो फिर एक हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देकर परीक्षा प्रारंभ होने के पाँच दिन पहले तक अपना परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। ओके, तो ये यही थी आपके लिए छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो आपको अच्छी समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको फीस के बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, फीस के बारे में भी बता देता हूँ। अगर हम रेगुलर की फ़ीस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं तो दो हज़ार रुपये रहने वाली है हमारी एग्जाम फॉर्म की। और दोस्तों अगर प्राइवेट की बात कर लेते हैं तो तेईस सौ रुपये हमारी फ़ीस रहने वाली है। अब दोस्तों मैं एक बात और मैं आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देना चाहता हूँ, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि हमारे जो हमारे दोस्तों थर्ड ईयर और जो सेकंड ईयर के टाइम टेबल हैं अपलोड कर दिए गए हैं वेबसाइट पर, मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बता भी दिया है। ओके, अगर हम थर्ड ईयर की बात करें तो हमारे एक अप्रैल, जी हाँ दोस्तों एक अप्रैल से एग्ज़ाम होने वाले हैं। और दोस्तों अगर सेकंड ईयर की बात कर लेते हैं तो सेकंड ईयर के छः अप्रैल से हमारे एग्जाम होने वाले हैं B A, B Com, B S C, B से B S C home science और Bcom ऑनर्स के स्टूडेंट के। ओके, तो थर्ड ईयर के हो गए हमारे एक अप्रैल से और सेकंड ईयर के छः अप्रैल से। अभी फर्स्ट ईयर का जो टाइम टेबल है वो अपलोड नहीं किया गया है। जैसे ही फर्स्ट ईयर का टाइम टेबल आता है आपको वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्म कर दिया जाएगा और बहुत जल्दी इसकी एग्जाम डेट भी आने वाली है। ओके, तो यही थी आपके लिए छोटी सी जानकारी जो आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपने अभी तक एग्जाम फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो एग्जाम फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। इसकी लास्ट डेट 10 मार्च रहने वाली है, यानी कि हम कह सकते हैं अगर लेट फीस के बाद भी आप 15 मार्च तक आसानी से परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। परीक्षा फॉर्म भरने का मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखा है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप परीक्षा फॉर्म को भरने का पूरा प्रोसेस देख सकते हैं कि किस तरह से आपको परीक्षा फॉर्म अप्लाई करना है। ओके, कोई भी डाउट होता है कमेंट करें, साथ ही इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। जो भी आपके डाउट है इंस्टाग्राम पर डीएम के द्वारा पूछ सकती हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना है। तो ओके, तो वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।